आपकी आती है ये classical conditioning theory of learning. ये क्या होती है, कंडीशनिंग क्या होती है? कंडीशनिंग जो होती है बिहेवियर में चेंज, आपकी एक हैबिट डेवलप करना, उसे कंडीशनिंग कहते हैं। मतलब conditioning is a product of behaviourism. जैसे आपकी पहले वाली थ्योरी थी थॉर्नडिक की, उसमें क्या किया, कैट को एक स्टिमुलस दिया गया, उसने अपने सेंस ऑर्गन से पता लगाया कि भी ये मेरा खाना है, मुझे खुशबू आ रही है और मुझे चाहिए बिकॉज मैं हंग्री हूँ, तो ये आ, उसको रिस्पॉन्स दिया उसने और वो निकल गई बात। इसमें क्या है, स्टिमुलस एंड स्टिमुलस, दो चीजों का है, जैसे कि एक नेचुरल स्टिमुलस, एक आर्टिफिशियल स्टिमुलस दिया, तो ऑर्गेनिज्म कैसे उसको रिस्पॉन्स करेगा वो इसमें आएगा। तो इस थ्योरी के नाम क्या क्या है वो देख लीजिए। लर्न्ड लर्न्ड बिहेवियर भी बोला जाता है कंडीशन थ्योरी बिहेवियर को, और इसे बोला जाता है आपका लर्निंग बाय कंडीशनिंग या कंडीशनिंग रिस्पॉन्ड थ्योरी, ये दो नाम है इसके। Then Pavlov ने क्या एक्सपेरिमेंट किया, एक डॉग है, डॉग के गले में उसने जो है जहाँ से सलाइवा निकलता है वहाँ पर एक पाइप डाल दी और वो जाके कनेक्ट कर दी कि वो मेजर हो जाए। तो ये जब डॉग को एक नेचुरल स्टिमुलस दिया गया, मतलब फूड, जब वो हंग्री था और उसको फूड दिखा तो वो नेचुरल स्टिमुलस है कि उसके आते ही उसने रिस्पॉन्स दिया, सलाइवा सिक्रीट होने लग गया, ये एक नेचुरल रिस्पॉन्स है। तो ये देना स्टार्ट किया तो वो जो है उसका इकट्ठा हुआ और वो उसने मेजर कर लिया। देन उन्होंने क्या किया, एक आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल मतलब कि एक आर्टिफिशियल स्टिमुलस दिया जो कि था आपका बेल। बेल एक आर्टिफिशियल स्टिमुलस है, वो जब दिया गया और एट नाइन टाइम वो दिया गया और उसके बाद उसको खाना आ जाता था जो कि नेचुरल स्टिमुलस है। तो डॉक्टर डॉग ने जब ये देखा कि भाई ये बार बार ऐसा हो रहा है, रिपीटेडली हो रहा है, बार बार किया उन्होंने, पहले तो डॉग का कोई भी इस पे जो है कंडीशनिंग नहीं हो रही थी, वो खाने को देख के ही राल टपका रहा था, बेल को बजने पे कुछ नहीं कर रहा था। लेकिन जब उसको देखा कि ये आठ से नौ बार ऐसा ही हुआ है कि बेल बजती है शुरू में कुछ सेकंड्स की और उसके तुरंत बाद खाना आता है, तो उसका धीरे धीरे क्या हो गया, जो हमारा आर्टिफिशियल स्टिमुलस था, था उससे भी उसने नेचुरल रिस्पॉन्स देना स्टार्ट कर दिया, मतलब उसकी राल टपकनी स्टार्ट हो गई और खाना अभी तक नहीं आया था, तो आर्टिफिशियल जैसे ही बेल बजती थी और फिर वो अपनी राल टपकाना शुरू कर देता था कि अब मेरा खाना आने वाला है। में ये निकलता है कि जब नेचुरल स्टिमुलस दिया गया, मतलब अनकंडीशनड था वो, उस पर कोई कंडीशन तो थी नहीं, फूड एक नेचुरल स्टिमुलस था उसके लिए, तो उसकी नेचुरली जो है रिस्पॉन्स आ गया उसका, मतलब अनकंडीशनड रिस्पॉन्स आ गया कि सलाइवा सिक्रीट हो रहा था। तो ये था बिफोर कंडीशनिंग। फिर कंडीशनिंग के दौरान, ड्यूरिंग कंडीशनिंग की अभी हम उसकी हैबिट को चेंज करना चाह रहे हैं और उस पर कंडीशन अप्लाई कर रहे हैं हम, जैसे कि कंडीशनड स्टिमुलस कौन सा है, बेल है, कि भाई हमने एक ऐड किया है कंडीशन स्टिमुलस, और नेचुरल स्टिमुलस कौन सा है, फूड है, जो कि अनकंडीशनड है। जब हमने उन दोनों को मिक्स किया तो उसका क्या आया, अनकंडीशनड रिस्पॉन्स आया कि भाई कोई रिस्पॉन्स नहीं था। लेकिन जब हमने उसी चीज को रिपीट करते रहे, रिपीट करते रहे, बार बार रिपीट करा इसी प्रोसेस को, तो आफ्टर कंडीशनिंग या रिपीटिशन आप बोल सकते हैं, तो क्या हुआ, तो नेचुरल जो आपका स्टिमुलस था उसकी जरूरत भी नहीं पड़ी, जो कि आपका आर्टिफिशियल स्टिमुलस था, कंडीशन स्टिमुलस था, उसी से जो है उसकी डॉग ने राल टपकाना शुरू कर दिया। दैट मीन्स कि रिपीटेशन से बार बार उसे ये पता लग गया कि अभी बेल बजेगी तो मेरा खाना डेफिनेटली आएगा। तो ये एक उसने साइन बना लिया, अपनी हैबिट बना ली कि बेल बजते ही, एक कंडीशन है कि बेल बजते ही मेरा खाना आ जाएगा, तो उसको जो है वो कंडीशन रिस्पॉन्स उसने दिया।
देन इसमें कुछ फिनोमिना है, जैसे कि intensity of stimulus positive relation है intensity and response of stimulus में। देन है रीइंफोर्समेंट बार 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 कोई चीज़ होगी तो वो चीज़ ज़्यादा पक्की और स्ट्रॉन्ग बनती जाएगी दिमाग में। साइमल्टेनियसली स्टिमुलस देन उसके बाद एक्सटिंक्शन एक्सटिंक्शन मतलब क्या है कि अगर आपने बेल बजाई, खाना आया, अगर 20 दिनों तक आपने ऐसे किया कि बेल तो बजा दी लेकिन खाना नहीं आया तो वो उस चीज़ को भूल जाएगा। स्पॉन्टेनियस रिकवरी का मतलब है कि मान लीजिए 20 दिनों से खाना नहीं आया था बेल बजने के बाद, लेकिन अचानक से एक दिन बेल बजती है तो उसकी राल टपकनी शुरू कर दी दैट मीन्स उसके अचानक से कुछ रिकवरी हुई माइंड में। देन है इनिबिशन देन है रियलाइजेशन रियलाइजेशन का मतलब ये जनरलाइजेशन सॉरी जनरलाइजेशन का मतलब ये है कि हर चीज, हर बेल उसे कॉमन लगे। मान लीजिए कोई डोर बेल बजा रहा है, वो भी उसे लगे कि मेरा खाना आने वाला है आ, कोई गाड़ी की बेल बजा रहा है, कोई साइकिल की बेल बजा रहा है, तो वो हर चीज को एक दूसरे से कोरिलेट करके उसको पता ना लगे और वो उस पर अपनी राल टपकानी शुरू कर दे, तो वो होती है जनरलाइजेशन। देन है डिस्क्रिमिनेशन, मतलब उसको नहीं पता है कि मेरा परफेक्ट जो स्टिमुलस है वो यही वाली बेल है जो इस तरह से बजेगी और इस टाइम बजेगी। डोर बेल, साइकिल की बेल या कोई भी बेल है बाहर बज रही है तो उनको उनसे डिफ्रेंशिएट कर पाता है। मोटिवेशन, मोटिवेशन तो हर चीज में, कंडीशन जो है वो अफेक्ट करती है मोटिवेशन आपकी, कि भाई आप कितने मोटिवेट है उस चीज को पाने के लिए। रिपीटेशन मतलब रिपीटेशन बहुत जरूरी है इस, इस कंडीशन के लिए कि कोई भी कंडीशन अगर आप दे रहे हैं तो रिपीटेशन उसके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि बार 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 जब आप वो चीज को करेंगे, सामने पिक्चर बना देंगे, तो उस चीज को रियल मानने लग जाएगा वो ऑब्जेक्ट या जो भी चीज है। यही हमारी पढ़ाई में होता है। तो क्रिटिसिज्म भी हुआ इसका। क्रिटिसिज्म ये था कि unsuccessful in explaining higher thoughts और unsuccessful in explaining voluntarily activity. Thought process जो है इसमें एक्सप्लेन करने में फेल हो गए वो, कि वो सोच क्या रहा है, उसके माइंड में क्या चल रहा है। देन रिपीटेशन और रिपीटेशन बार बार जो होती है वो किस लिए हो रही है, एनवायरमेंटल फैक्टर के थ्रू। लर्निंग जो है इसमें टेम्परेरी है, पक्की नहीं है कि थोड़े टाइम तक अगर उसने बंद कर दिया वो करना तो फिर वो उसकी वो भूल जाएगा उसको। और it is more applied on children and animals. Then आते हैं आपके फैक्टर ऑफ कंडीशनिंग। फैक्टर कौन कौन से हैं, रिलेशनशिप क्या होगा, time with two stimuli, time देखना है उसका टू स्टिमुलाई के साथ क्या रिलेशनशिप रहेगा, इंटेंसिटी कैसी है स्टिमुलस के साथ, रिपीटेशन कितनी हो रही है। देन उसके बाद जो एनवायरनमेंट है वो कंट्रोल्ड है कि नहीं है, हमारे हिसाब से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, मतलब कि उसे भूख है भी या नहीं, या ऑब्स्टेकल्स उसके कैसे हैं एनवायरनमेंट के हिसाब से, किस तरह से वो उन चीज को रिवर्ट कर रहा है, वो आपका कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट होता है। मतलब जैसे कि हम क्लास में कुछ भी करवा रहे हैं, मान लीजिए एक टीचर जो है पोइम गवा रही है, लेकिन अगर क्लास में हू हल्ला मचा हुआ है, डिस्टर्ब ज्यादा कर रहे हैं, तो वो किसी को समझ नहीं आएगी। तो वही होता है कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट, मतलब पीसफुल एनवायरनमेंट होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग आर्टिफिशियल स्टिमुलस, स्टिमुलस जो होता है आर्टिफिशियल वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, मतलब उसकी कोई ऐसी चीज होनी चाहिए जो उसके माइंड में बैठ जाए, जो हमारा सब्जेक्ट है उसके दिमाग में बैठ जाए। मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ, जैसे कि अगर डॉक्टर जो डॉग है उसकी हेल्थ ही अच्छी नहीं होगी तो फिर उसका इंटरेस्ट क्यों आएगा खाने में, और फिर उसका रिस्पॉन्स भी नहीं आएगा, सलाइवा भी नहीं सिक्रेट होएगा। तो मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ भी होनी बहुत अच्छी जरूरी है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ट्रायल्स, ट्रायल्स हमें कितने देने हैं, कितने करने हैं, वो उस चीज पे डिपेंड करता है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस पे डिपेंड करता है। ये चीजें सब आ गई हैं इसमें।